दोस्तों बात करने वाले हैं UGC NET Jun 2024 एग्जाम कब तक होंगे, इसके अलावा कब इसका जो है ऑनलाइन फॉर्म आपका आने वाला है। ये सबसे जो है ज़्यादा क्वेश्चन आप लोग पूछ रहे हैं कि UGC NET Jun 2024 का फॉर्म कब आएगा और इसकी तैयारी कैसे करनी है। और इस बार दो मेजर जो है बदलाव होने वाले हैं। ये दोनों मेजर जो बदलाव हैं, एक तो Syllabus को लेकर बदलाव है, दूसरा निगेटिव मार्किंग इस बार लागू होने वाली है। तो कब से लागू होगी और क्या ये सही में लागू होने वाली है, इसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो ये हमारा आज का टॉपिक होने वाला है जो हम UGC NET Jun 2024 के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी एस्पिरेंट हैं, वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए, जो भी मैं आपको जानकारी दूंगा बिल्कुल जो है डाटा के ऊपर देने वाला हूं, मतलब जो भी डाटा दूंगा आपको बिल्कुल फैक्ट और सही जानकारी दूंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए इसी तरह के अपडेट पाने के लिए। UGC NET से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको जो है इस चैनल पर मिल जाएगा, जैसे form fill up, admit card, answer key. तो चलिए फ्रेंड्स सभी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से समझते हैं और जानते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन के बारे में, तैयारी कैसे करनी है, कब फॉर्म आएगा और कब एग्जाम होने वाले हैं, Syllabus के बारे में, निगेटिव मार्किंग के बारे में। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखते रहिए, समझते रहिए सारी इन्फॉर्मेशन को। देखिए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी 24-25 के लिए एकेडमिक ईयर कैलेंडर जारी किया हुआ है। इस कैलेंडर में आप देखेंगे तो बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम के बारे में डिस्कस किया गया, जिसमें बताया गया कि कब जो है एग्जाम्स हम कंडक्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे इसी क्रम में छः नंबर पे UGC NET सेशन 1 का जो एग्जाम होगा वो आपका 10 जून से लेकर 21 जून 2024 के बीच कंडक्ट करे जाएंगे, अगर सब चीज़ सही रहा तो, अगर पोर्टल सही रहा, सब चीज़ सही रहा तो। अब ये आगे पीछे भी हो सकते हैं, टेंटेटिव होते हैं, एक दो दिन आगे भी हो सकता है या पहले भी हो सकता है। पहले तो नहीं होता है, आगे होने की पूरी संभावना होती है, या इस दिन भी हो सकता है, लेकिन ये आप एक स्पेसिफाइड डेट या आप मान के चलिए कि इसी दिन को आपका होने वाला है। अब हम बात करते हैं कि फॉर्म कब आएंगे। जब जून में इसका एग्जाम होगा 10 जून से, तो फॉर्म कब आएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फॉर्म की बात करें तो फॉर्म आपका जो है ना एक महीना या 40 दिन पहले आता है, मोस्टली 40 दिन पहले आता है। इसी में आपका फॉर्म भरे जाएंगे, एप्लीकेशन फ़ी वगैरह सब होता है, करेक्शन का भी डेट आता है। तो जून 2024 एग्जाम की बात करें तो फॉर्म जो है मई में आपके आ जाएंगे, मई में। अब हो सकता है कि वो 5 मई को आ जाए या 8 मई को आ जाए या 10 मई को भी आ सकता है। तो ये आपका जो है एग्जाम का जो फॉर्म है वो आने वाला है UGC NET Jun 2024 का। तो ये आपका इंपॉर्टेंट डेट है। हम आपको एक डाटा दिखाना चाहते हैं जो प्रीवियस ईयर्स एग्जाम हुए थे आ, जून 2023 वाला, उसका फॉर्म कब आया था। तो आप यहाँ डाटा देख सकते हैं। ये इसका जो है आपका एग्जाम हुआ था उस बार 13 से 22 जून तक, UGC NET Jun 2023 साइकिल का मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे कुछ ऐसा ही हुआ, थोड़ा सा डिले हुआ था, लेकिन लगभग लगभग टाइमिंग वही था, मतलब डेट वगैरह मैच कर गया था। तो इसका जो फॉर्म आया था आप देखेंगे 10 मई को आ गया था और 31 मई तक सभी लोगों ने फॉर्म भरा था। पेमेंट जमा करने का डेट 1 जून था। फॉर्म करेक्शन करने का भी यहाँ पे डेट इन्होंने जो है 2 से 3 जून तक रखा था, इसमें भी डेट आगे बढ़ा था। तो ये सारी चीज़ें थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसमें एप्लीकेशन फ़ी वगैरह के बारे में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। तो अभी आपके पास जो है ना UGC NET Jun 2024 की तैयारी करने के लिए पूरा का पूरा जो है सिक्स मंथ पड़ा हुआ है। तो आप इस सिक्स मंथ को अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं और अपनी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। अब तैयारी कैसे करनी है तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म बता रहा हूं, पीडब्ल्यू फिजिक्स वाला। जी हाँ दोस्तों, फिजिक्स वाला आपके लिए एक खास अनाउंसमेंट किया हुआ है। अब आप भी अपना कंप्लीट प्रिपरेशन जो है कर सकते हैं विथ एक्सपर्ट गाइडेंस के साथ, क्योंकि फिजिक्स वाला लेकर आ गया है यूजीसी नेट प्रिपरेशन बैच की फुल तैयारी, जैसे कि commerce, economics, history and education जैसे विषय की आप जो है तैयारी कर सकते हैं, वो भी अच्छे जो है एक्सपर्ट के साथ, अच्छे फैकल्टी के साथ। एक्सपर्ट गाइड्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। इतना ही नहीं, अगर आप जेआरएफ एस्पिरेंट हैं तो पीडब्ल्यू आपके साथ हर कदम पर अपने नए मिशन जेआरएफ जून बैच के साथ जो है ये आपको ऑफर कर रहा है। अब देखेंगे तो आप बहुत ही सस्ते प्राइस पे, इतना कम जो है प्राइस पे कोई आपको जो है नहीं पढ़ाएगा, लेकिन ये जो है बहुत ही कम सस्ते प्राइस पे आपको पढ़ा रहे हैं। अब आपको इसमें क्या मिलेगा तो देखिए, इसमें आपको Live Classes मिलेंगी, वो भी इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ, जो आपके कवर करवाएंगे कंप्लीट UGC NET JRF June 2024 के एग्जाम के Syllabus के साथ। इसी के साथ आपको प्रोवाइड करेंगे जाएंगे डीपीपी, नोट्स, वीडियो लेक्चर, ताकि आप अपने कॉन्सेप्ट को और स्ट्रॉन्ग कर सकें। इतना ही नहीं, वीकली टेस्ट क्लासेस से अपने टाइम मैनेजमेंट में भी मास्टरी कर सकेंगे और अपने डाउट्स को इजीली जो है क्लियर कर सकेंगे इंटरेक्टिव डाउट सॉल्यूशन के साथ। तो अब देर किस बात की friends, early bird offer grab करें और इतना सब कुछ पाए 8000 की जगह सिर्फ चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। अपने जेआरएफ मिशन को बनाएं सक्सेसफुली। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको जो है लिंक दे दिया है, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, पीडब्ल्यू एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे और इस स्पेशल हैप्पी न्यू ईयर का फायदा उठाएंगे। तो इस प्लेटफॉर्म के साथ आप अपनी जो है बेहतरीन तैयारी कर पाएंगे। सभी जानकारी आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड मैंने कर दिया है। और हाँ, एक चीज तो मैं आपको बताना भूल ही गया, फाइव हंड्रेड रुपीज का और एडिशनल आपको Discount यहाँ पे मिल जाएगा मेरे तरफ से, अगर आप कूपन कोड यूज करेंगे DS500 तो ये जो आपका प्राइस है चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इसमें आपको फाइव हंड्रेड का और जो है Discount हो जाएगा। बाई करते समय आपको जो है ना मेरा कूपन कोड यूज करना है DS500, तो आपको जो है पाँच सौ रुपये का एडिशनल Discount आपको जो है इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। तो इस ऑफर का फायदा आप जरूर उठाएं और आपको मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। अब हम बात करते हैं Syllabus को लेकर। तो इस बार फ्रेंड जो है Syllabus आपका चेंज होने वाला है।
Syllabus क्या बदलाव होगा इसका भी कोई फर्दर अपडेट नहीं आया हुआ है। अगर Syllabus Change होता है, और होना है क्योंकि अपडेट ऑलरेडी जो है आया हुआ है कि Syllabus इस बार चेंज होने वाला है, तो देखिए Syllabus जैसे ही चेंज होगा ना तो आपको फर्स्ट वीक में ही इसका जो है जानकारी मिल जाएगा। जनवरी फर्स्ट वीक की मैं बात कर रहा हूँ, जी हाँ दोस्तों, क्योंकि सिक्स मंथ पहले जो है ना कोई भी एग्जाम का Syllabus Change होता है तो आपको अनाउंसमेंट होती है। तो जून में आपका एग्जाम है तो आपको जनवरी में जो है कोई भी Syllabus हो तो आपको जो है यहाँ पे चेंज जो है फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी 2024 में आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे Syllabus को लेकर कोई अपडेट आएगा हम आपको जो एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे। अभी जो है कोई अपडेट नहीं हुआ है कि Syllabus में क्या बदलाव करना है, क्या बदलाव नहीं हुआ है, इसके लिए कोई अपडेट अभी फर्दर नहीं आया हुआ है। बात करें Nagatice Marking की, तो Nagatice Marking को भी लेकर अभी कोई भी फर्दर अपडेट नहीं आया हुआ है। अगर अपडेट आता है तो फर्स्ट वीक में ही आपको मिल जाएगा। जनवरी 2024 की मैं बात कर रहा हूँ, फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी 2024, उसी में आपको अपडेट मिल जाएगा कि Syllabus का बदलाव क्या हो रहा है और Nagatice Marking इस बार लागू होगा कि नहीं लागू होगा। तो इसके ऊपर जो है हम अलग से वीडियो कवर करेंगे जैसे कोई फर्दर अपडेट आता है तो। देखिए गवर्नमेंट का रूल यही होता है कि जो भी एग्जाम्स कंडक्ट हो रहे हैं इंडिया में, सिक्स मंथ के पहले, एग्जाम से सिक्स मंथ के पहले जो भी बदलाव होना है उसे होनी होती है। जो भी कंडक्टिंग बॉडी होती है, एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी, उसको जो है पहले अपडेट देना होता है एग्जाम से सिक्स मंथ पहले। तो अगर अपडेट आएगा Syllabus को लेकर या Nagatice Marking को लेकर तो आपको जो है जनवरी 2024 में ही देखने को मिल जाएगा, फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में ही। तो आप लोग अपना तैयारी करते रहिए। अगर Nagatice Marking होता है खत्म तो सही है, नहीं भी होता है तो भी सही है। अब आप देख क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी Syllabus तो हंड्रेड परसेंट बदलाव होगा ही इस बार, तो वो आप देख लीजिएगा जैसे Syllabus आएगा तो, और जनवरी में ही आ जाएगा, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो आपके पास पूरा का पूरा जो है सिक्स मंथ आपको टाइमिंग यहाँ पे रहेगा तैयारी करने का, तो इस बीच आप जो है तैयारी अच्छे से करिए। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे इस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। आपके मन में कोई भी डाउट्स है UGC NET 2024 को लेकर तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।